नौश्कार दोस्तों स्वागत आपका नए ब्लॉग में दोस्तों रात में मैं कलाया हुआ था सवराल तो रात में वारिस वने करण में रुक गया तो मैं सुबर उठा तो आया तो नदी के किनारे तो बहुती मनुहारी तरे से मैं मुझे देखने को मिला यह जो आप पीछे नदी मीजे देख रहे हैं यह दुर्वासा के तरब से आती है और यह ठीक इधर जो चली जाती है यह आजम गडवासी कम ही लोग जानते हैं तो इसकी क्या है भी सिस्ता है यहां क्या स्थानी नवासियों से चल कि हम मिलके पूछते हैं तो आप पांटीनों ब्लॉग में ब बड़ी बड़ी मसलिया हैं और यह देखिए जो इस वीडिया दिख रहे हैं आपको यह जल्दी तयार हुए और नदी का किनारा कितना सांत है और मौसम भी बारिस का होने वाला है और दोस्तों देखें कितने छोटे-छोटे कच्वे यहां टाल रहे हैं और अगर इनको ला दोस्तों यह जो शीडिया आप देख रहे हैं पहले यह नहीं थी अब यह जल्दी ही बनी है और उपर भी पत्थर वगएदा का काम होगा जिससे यहां का परिशर बहुत ही अच्छा और देखने लाइक बन गया और साफ सफाई हमेशा यहां होती रही थी थी इसलिए और दिखाते हैं मंदिर का सुंदर द्रिश दोस्तों यह मूर्ती जी जो देख रहे हैं आप यह त्रोणा चार जी के मूर्ती है है मैं लिखा तर्फेब द्यार ढूंदिर कर लाइं को कर दो कि दोस्तों के लाइए झांने कि वह कर दो देखा दें कि ऐसे और आप देख सकते हैं तेर रहे हैं यह यहते यह कच्छुवी तैर रहे हैं यह देखिए कैसे और एक दो नहीं है यहां साइगड़ों की तादात में हैं कि यह देखिए जलकुंबी पर कैसे चड़ने का प्रयास कर रहे हैं कि यह देखिए कि अरे वह देखिए कितनी बड़ी मचली थी नहीं है नहीं है बहुत बड़ी मचली लाव लाई खिलाया जाए नहीं कि इनको पता आने यहां यह सुरच्छी था कि लाई यह मांग के खिलाया जाए तो दोस्तों यह तमसा नदी का किनारा और हम आचुके हैं नाव नेमेली पांदिर के सामने तब देख सकते हैं इसको दोस्तों आप बारिस हो रही है और इतना सांदार मौसम हो गया कि मैं क्या बता हूँ जान लिजिए कि मैं भीगने का मन कर रहा है और मैं पीपल के पेड़ के नीचे हूँ और आप आवाज़े साब देख सकते हैं चारो तरफ इतना अच्छा मौसम बन गया है और ठंडी ठंडी हवा आरही है नजी कि नारे से और मन तो यहां से नहीं जाने को कर रहा है वानिया साभडरा तो अटीर गोनिया आजिना गिया है रिया बात्ना अजया कहा है अजया दूना गोनिया घरलना है आजट एओ इंद उ हॉ हुु कि दोस्तों अभी हम जिस जगह पर है इस जगह को माहर से दुरबासा रिशी की जो गायों के चरने का स्थान था यह जो अगल वगल आप जंगल देख रहे हैं तो इसे यहां पर माहर से दुरबासा जी की काहें चर दी थी ऐसा लोगों को पहना और आगे चलते हैं हम आपको और यहां का सुन्दर दुरिस देखे चार तरफ बादल कितने कीरे चले आ रहे हैं क्योंकि पारिश तो ही रही है और बहुत ही जान लीजे ठंडा हो गया मौसम सुबह सुबह का और क्रामीरी इलाका होने कि नाते यहां पर दूर दूर तक कोई आ जा नहीं रहा है और यको दोस्तों आपको द्रोणाचार आश्रम की यह वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर वताना और आपको हम बताते कि जी गूरु द्रोणाचार जे तो यह महाभारत कालीना आपने जो काहनियां पड़ी होंगी या महाभारत काली नाप जानते होंगे यह वही गुरु दोस्तों बारिस काफी तेज होने लगी आप चलते हैं किसी पेड़ की छाओं में रुकेंगे क्योंकि में भीग जाएंगे और आपको एक नदी का किनारा हम दिखाते हैं कि जहां पर मैं कई सालों से आता हूं और मुझे आके यहां पर बहुत सुकुन मिलता है और यकीन मानिये मैं अपने ससुर के साथ या अपने बच्चों के साथ यहां आता रहता हूं और यहां पर धेया सारी मस्ती करते हैं हम लोग छुट्टियों के दिनों में मुंआ नदी किनारे घुमने का दोस्तों आलगी मज़ा होता है खिसमे। और मैंने का चलो इसका फाइदा उठाया जाए और बारी सोरी थी हलकी हलकी तो घूमते हैं और अब जो बहुत तेज बारी सोने लगी है कर दो कर दो जाए भड़ा जाएंब यज़ मते हैं और यहां खूमते हैं और यह सब हैं कर Better और प्रहल कर दो कर दो 5 कर दो कि अपने लिगा है कि अपने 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 कि अपन अजय है झाल झाल झाल